असलाम अलेकुम आरिवान कैसे हैं सब लोग उमीद करता हूं सब खैरियत से होंगे and welcome back to another video आज हम जिस topic पर वीडियो बनाने जा रहे हैं वो पाकिस्तान के most underrated cricket stadium के बारे में है जी हाँ बिलकुल मैं एक बाल cricket stadium फैसलाबात की बात कर रहा हूँ इस पर मैं पहले भी दो तीन बार वीडियो बना चुका हूँ जिसमें हमने तमाम तर stadium की basic information यहाँ पे कितनी capacity है stadium कब बना था, establish कब हुआ था, यह किन के underrated है वो तमाम तर चीज़ें हमने उसमें cover की हुई है अगर आपको basic information जानी है तो आप पिछली वीडियो जाके देख सकते हैं यूटूब पे search कर लें लेकिन इस वीडियो का जो मकसद है वो बहुत important है देखें अगर PCB या government इस बात पर focus नहीं कर रही कि स्टेडियम में PSL के matches करवाई जाएं या स्टेडियम को international standard के लिए अपग्रेड किया जाए वो एक अलग बात है कि PCB और government इसको अपग्रेड नहीं कर रही अगर आप अपग्रेड नहीं कर सकते हैं अट लीस्ट स्टेडियम की maintenance का ख्याल तो रख सकते हैं फैसलाबाद के क्रिकिस स्टेडियम को मुझे request भी करते हैं कि इसको highlight करें इस पर वीडियो बनाएं तो आज मैं आपको दिखाऊंगा कि जिस स्टेडियम के आप बहुत request करते हैं उसकी आजकल हालत कैसी है देखें आप पाकिस्तान के top 10 स्टेडियम भी उठा लें उन में ये आप कहलें के चटे या साथो नंबर पे आता है यहाँ पे नश्टल T20 Cup के मैचेस होस्ट होस्ट होते रहे हैं काईदाजम टॉफी के मैचेस होस्ट होस्ट होते रहे हैं मिस बाउल हकाजर अली बड़े बड़े प्लेयर्स यहाँ पे खेलते रहे हैं लास्ट येर भी यहाँ पे मैचेस होस्ट हुए और इस बार भी काईदाजम टॉफी के जो मैचेस हैं वो शेडूल है आप मेरी बात के साथ अगरी भी करेंगे यहाँ पे बीकुछ स्टेडियू की तरह ही बना हुए बस इस पर फोकस करना है तो एक तरह से वीडियो बहुत इंपोर्न भी है पूरी देख लें ताके आपको सारी इनफोर्मेशन मिलचे है सब्सक्राइब करें ताकि आपको अच्छी वाइस कॉलिटी मिले पसीरे से शराबूर हो गया तो कांड़ी लाइक कर दीजिए गा तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं चाल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको आपको अपडेट्स की तरफ से पहले स्टेडियम की प्रेजन सिच्वेशन आपको दिखाने से पहले यह बात मैं आपको बता दूं आप यकीन मानिएगा यहां पे 2021-22 की काईदाजम ट्रॉफी के मैच इस होस्ट होने जा रहे हैं देखें स्टैंड्स में चेर्स भी हैं यह तुम्हां पहले भी एक्स् काईदाजम ट्रॉफी के मैच इस होस्ट होने जा रहे हैं मैं यह नहीं कह रहा है कि फैंस को अलाव ना करें लोगों को स्टेडियम में ना चोड़ें यह लोकल लेवल कर रिसंटल यहां पे टोर्नमेंट हो रहा था और लोगों का हजूम देखें ग्राउंड एरिया में ज ज्यादा रश्टा खैर स्टेडियम की हालत देख लें जो स्कोर बोड है उसको देख लें और इस तरह से स्टैंड्स भी मैं आपको सारे दिखाऊंगा कहने का मकसद यह है कि ठीक है लोग आएं यहां पे मैचेस होस्ट हों कलब लेवल की अकैडमी लेवल की यह देखें ग यहां पे आप कराएं कैडमी लेवल के कलब लेवल के टॉर्नमेंट होस्टों उससे मना नहीं किया किसी ने लेकिन एट लीस्ट स्टेडियम की मैंटेनस का ख्याल रखा जाए अगर आप अपग्रेड नहीं कर रहें इसको अपग्रेडेशन पे नहीं फोकस कर रहें इसकी स्टेडियम डहें यह देखें मीडिया-बॉक्स में में पूलेयन के इनसासइड सारे सकूल के बच्चे भी आय वे थे लेकिन अगी देखें वो एक चेंज आई थी लेकिन कादाजम ट्रॉफी के लिए कादाफी स्टेडियम लाहोर, नैसल स्टेडियम कराची, फैसलबाद और यह तीन स्टेडियम मैंशन है और आई थिंक बुक्टी क्रिक स्टेडियम भी है, आम नौट शोर अबाट बाट लेकिन आप उजे कमेंट स सर्फिस खराब कर दी थी, मैं इसको कई बार फोकस करता हुआ हूँ, आपने रिक्वेस्ट भी की, देखें, यह बिल्कुल पिंडी स्टेडियम के जैसे दिखता है, वो स्टेड्स भी उसी तरह से, और जो यहां पे ग्राउंड सर्फिस है, स्कोर बोर्ड आप देख लें, स्क्रीन आप देख लें, वो सारी पिंडी स्टेडियम से मुशाबिहत रखती है, स्टेड्स में चेर्स भी इंस्टालने हैं, दो बड़े स्टेड्स में चेर्स हैं, यलो और ब्लैक कलर की, लेकिन यह चीज़ जब मैंने देखी तो मैं यकीनन काफी हरान हुआ और आप भी मेरी बात से अग्री करें, यह यह क्या है, जरा आप लोगों को देखें, और यहां पे जो टॉर्नमेंट हो रहा था जिस लावल का, स्टेडियम के ग्राउन सर्फिस के उपर लोग फिर रहे थे, वहां पे बैटे हुए थे, साब ने यह मीडिया बॉक्स देखें, और इसक इस तरह से मचाया हुए है, सारे स्टेडियम का सत्या नास कर दिया है, मेरी यह रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आगे शेयर करें, बड़े जो जर्नलिस्ट हमारे ट्विटर पे उनके साथ टैग करें, कि यार यह देखें, जिस तरह स्टेडियम हैधरबाद तबाह हो ग मेडिया बॉक्स मेन पॉलियन के ऊपर टॉप फ्लोर पर भी लोग चड़े हुए थे, यहां से अगर आप एक वीडियो देखें तो मैं पिंडी स्टेडियम के इसके साथ मशाबियत करता हूँ, यहां से भी आप मेरी बात से अग्री करेंगे, बड़ आप कमेंट सेक्शन म देख लें, इस सिटी को देख लें, वैसलाबाद को आपने अड़ करना है, तो आपका PSL आगे जाएगा, एक बड़ी सिटी है, यहां पे एक अच्छा दिनका होम स्टेडियम है, तो क्यों इसको खराब कर रहे हैं, भी ना करें अपग्रेड, ना करें लेकिन अटलीस यह PC आप लोगो को इसलिए मैं इसको रिपीट कर रहा हूं और आप से कह रहा हूं कि इसको शेयर करें आगे, बाकी जो इसकी हिस्टरी है, वो स्टार्ट में जैसे मैं आप से कहा है, यह एक अच्छा बहतरीन स्टेडियम है, इसको अपग्रेड किया जा सकता है, आप देखें, सामने पुईलियन इस तरह से, सारी, ये सामने मीडिया बॉक्स है, और इस सैट पर में पुईलिएन है, यहां पे मराण خان इंक्लोज़र है, हमारे लजं 세ब करिकेटर्स यहां पे खें क्हिलते रहे हैं, यह हमारी domestic ऑ्रिकेट का एक बड़ा सरमाया है, यह देखें, यह पो स्टेडियम के मैंटेनस का खाल रखा जा रहा है बस लोगों को छोड़ा हुआ है अंदर जा रहा है यह नहीं देख रहे हैं कि भाई यह हमारी डुमेस्टिक लेवल इंटरनाशनल क्रिकेट पीएसल के लिए अच्छा साबित हो सकता है स्टेडियम इसको थोड़ा सा मेंटें करके रखें उसी तरह से वापस बंजर ना हो जाएं जैसे पहले हुए थे दस साल पहले मतलब जब हम बैन हुए थे खैर मैंने तो हाइलाइट कर दिया मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूं बस आप भी मेरे साथ सपोर्ट करें सकते हैं मैंने अपना फरस पूरा कर दिया है सोशल मीडिया हैनलस पर आके फालो कर लें वहाँ पर भी मैसेज कर सकते हैं मैं रिप्लाइए करने कोशिश करूंगा इंशाला में नेक्स्ट वीडियो में दिश्यों बहुए हमेद आफसल सानिंग आफ टेक केर अ कि अचेँ आफसल साइब आफसल सानियों कर आफसल साइब आफसल साइब भी मैं आफसल इनाफसल